हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीय एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप जो है digital signature को वैलिडेट करना चाहते हैं, मतलब आपने कोई भी पीडीएफ डाउनलोड की, जैसे कि आपने आधार कार्ड की पीडीएफ को डाउनलोड किया और वहां पर आपको जो है digital signature वेरीफाइड नहीं होता है, मतलब आपको जो है digital signature की जगह पर आपको इस तरह का एक क्वेश्चन मार्क जिसमें कि लिखा रहता है validate unknown, ठीक है ना। तो आपको इसको जो है digital signature में किस तरह से वैलिडेट करना है उसका कंप्लीट प्रोसेस आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पे आपको इसी तरह का DIGITAL इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलते रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर हमारे पास में जो है आधार का एक पीडीएफ ओपन है और यहाँ पर जो है आपको सिग्नेचर अभी वैलिडेट नहीं बता रहा है, ठीक है ना। उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको जो एडफ रीडर है उसका आपको लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करना होगा। कैसे करना है, कहाँ से करना है, उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्टली इस वाले पेज पर जा सकते हो और वहाँ से जो है आप एडफ रीडर का जो लेटेस्ट वर्जन है उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों उसको डाउनलोड करने के बाद आप अपना जो भी फाइल है उसको यहाँ पे इस तरह से ओपन कर लेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर ओपन करने के बाद आपको यहाँ सिग्नेचर के ऊपर क्लिक करना है। सिग्नेचर के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस पेज आएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको सिंपली सिग्नेचर प्रॉपर्टी यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने इस तरह के इंटरफेस पेज ओपन हो जाता है। अब आपको यहाँ पर शो शाइनर certificate आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो आपके सामने यहाँ पे इस तरह के ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पर आपको जो है समरी डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको जो ट्रस्टेड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ट्रस्टेड वाले बटन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऑप्शंस आएंगे। ये आपको कुछ ऑप्शंस जो है क्रॉस में यहाँ पे दिखाई देंगे। तो आपको यहाँ पर एड ट्रस्टेड certificate आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपसे ये पूछेगा if you change the trusted setting, तो आपको यहाँ ओके वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप ओके वाले बटन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको यूज this certificate यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन को टिक मार्क करना है। यहाँ से फिर आपको इन सभी को टिक मार्क कर देना है एक एक करके, ठीक है ना। उसके बाद आप इसको यहाँ से ओके पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप ओके पे प्रेस कर देते हो
तो आपके सामने यहाँ पर जो है इस तरह के ऑप्शंस आ जाते हैं।
उसके बाद आपको इस वाले विंडो को यहाँ से क्रॉस कर देना है, ठीक है ना। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ वैलिडेट सिग्नेचर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो आप देख रहे हो आपका सिग्नेचर यहाँ से वैलिडेट हो चुका है। अभी ये ग्रीन का सिंबल आ चुका है हमारे पास यहाँ पर। अब हम इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों अब आप देख रहे हो कि आपका यहाँ पे सिग्नेचर जो है उसको वैलिडेट कर दिया गया है, मतलब आपका सिग्नेचर जो है वैलिडेट हो चुका है। तो इस तरह से जो है आप अपने सिग्नेचर को वैलिडेट कर सकते हैं।
तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर लीजिए। चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पे आपको इसी तरह की DIGITAL इंडिया से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेज वाली इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।